हाय गाइस, आइए स्टार्ट करते हैं ये लेक्चर। और पिछला पॉडकास्ट का आप लोगों ने जिस तरह से प्यार दिया उसके लिए धन्यवाद guys and lot of thanks. उसके लिए कोई शब्द नहीं है क्योंकि इतना सारा प्यार दिया आप सभी ने, सो धन्यवाद आप सभी का। आइए एक नए लेक्चर में नए टॉपिक्स में आपके साथ स्वागत करता हूँ मैं, जो कि बात करते हैं हम सीधे सीधे Education system को लेकर। इंडिया में Education system ऐसा रहा है जो कि काफ़ी कहीं ना कहीं दर्दनाक बोल सकते हैं। और जिस तरह से हमारे देश में ब्रिटिश आए और Education system को उन्होंने चेंज किया, आप सभी को पता है। क्योंकि जब हमारे देश में ब्रिटिश कंपनी आई, ब्रिटिश शासन आया, तो सबसे पहले Education पे उन्होंने वार किया। और ये माना भी जाता है कि जब आप किसी देश को डोमिनेट कर रहे हो और जब किसी देश को डोमिनेट करना चाहते हो, कैप्चर करना चाहते हो, तो उस देश के Education system को कैप्चर करो। वही किया अंग्रेज ने हमारे साथ। सबसे पहले हमारे Education system पे क्या किया उन्होंने, कैप्चर किया, Education system को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश किया और उस Education system को उन्होंने चेंज कर दिया। जो कि 1830 में आपको पता होगा कि 1830 में बेंगिस्टन नाम का कोई आया था ब्रिटिश, जो कि बेंगिस्टन ने क्या किया, 1830 में Education system को चेंज कर दिया। और जो कि हमारा गुरुकुल सिस्टम हुआ करता था पहले Education system में, गुरुकुल में हम शिष्टाचार की बात करते थे, मेडिटेशन की बात करते थे। आज high pressure, high blood pressure और हाई मेडिटेशन की जो सिस्टम की जो चीज़ें आपको सामने आ रही हैं देखने को, सुसाइड कर रहे हैं बहुत सारे बच्चे लोग। तो ये जो मेडिटेशन प्रॉब्लम है, इस मेडिटेशन प्रॉब्लम को सुधार का बहुत जरिया था हमारा गुरुकुल सिस्टम। लेकिन उस गुरुकुल Education system को ख़त्म कर दिया ब्रिटिश ने मॉडर्न सिस्टम लाकर। और उस मॉडर्न सिस्टम में उन्होंने बताया कि हमारा अंग्रेजी के सिर्फ सारी चीज़ें चलेंगी, यानी कि इंग्लिश मीडियम स्कूल्स रहेंगे, इंग्लिश आपको पढ़ाया जाएगा, इंग्लिश आपको समझाया जाएगा, सारी चीज़ें सिलेबस इंग्लिश में रहेंगे, क्लासेस लगेंगी। ये सारा जो सिस्टम आपका आया वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के मॉडर्न Education system से निकल कर आया था। आज हम बात करते हैं, हिंदी बात करते हैं तो हिंदी दिवस मनाते हैं, लेकिन हिंदी में हम हमारे बच्चे नहीं पढ़ना चाहते हैं या आप अपने बच्चों को हिंदी मीडियम में नहीं पढ़ाना चाहते हैं। इसके पीछे रीज़न यही है कि हमारा Education system इंग्लिश मीडियम बन चुका है और वो देन सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा चलाया गया था। लेकिन हमको इन सारी चीज़ों को सुधारना पड़ेगी, समझानी पड़ेगी और इन सब सिस्टम को अच्छा से लेकर चलना पड़ेगा। आज की बात करें तो आज की गवर्नमेंट ऑथराइजेशन अगर बात करें, जो रूलिंग गवर्नमेंट है, ये रूलिंग गवर्नमेंट को याद किया जाएगा एक बेस्ट तरीके से अगर बात करें, आ, हम बात करें, अगर मेरा रिव्यू जाने तो Education system को लेकर, क्योंकि Education system को उन्होंने ऐसा बढ़िया से बदल दिया है अगर बात करें तो। क्योंकि सबसे पहले पहले क्या होती थी चीज़ें कि आपको अच्छा कॉलेज एलकुलेट करनी है अच्छा कॉलेज लेना है तो आपको ट्वेल्थ में मार्क्स अच्छा लेकर आना पड़ता था, चाहे वो सोसाइटी के प्रेशर से हो या कॉलेज लेने के प्रेशर से हो, आपका भी प्रेशर होता था। लेकिन अब क्या है कि एनटीए जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी होती है, जो कि एनटीए आपका ट्वेल्थ के बाद आपको एग्ज़ाम देना पड़ता है वो, और तब जाकर आपको अच्छा कॉलेज मिलता है या जो भी आपका अकॉर्डिंग टू आपका नॉलेज वो कॉलेज मिलेगा। तो वहाँ पे स्टेबिलिटी आपकी स्टेबिलिटी चेक की जाती है, कैटेगरी चेक चेक की जाती है, आपके एजुकेशन चेक किया जाता है और उस स्ट्रेंथ के हिसाब से आपको कॉलेज कैलकुलेट होते हैं। तो ये Education system में लेकर आया गया, जो कि बेस्ट Education system में ये बोल सकते हैं चेंजेस जो कि इस रूलिंग गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया, मोदी जी के गवर्नमेंट। तो आप सभी को पता है। आइए बात करते हैं थोड़ा सा Education system में, हम बात करते हैं इंडिया में। तो पहले होता है प्राइमरी, फिर होता है अपर प्राइमरी और फिर होता है सेकेंडरी, फिर अपर सेकेंडरी, हायर लेवल पे आप जा, जाते हो तो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन करते हो। लेकिन इसमें क्या है कि हम जब सीखते हैं बच्चे हमारे जो नर्सरी से चीज़ें स्टार्ट होती है, तो उसमें क्या है कि हम स्किल्स नहीं सिखा पाते हैं अपने बच्चों को। ये ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि यूएसए में देखिए, चाइना में देखिए, तो वो स्किल्स सिखाते हैं अपने बच्चों को, एजुकेशन के साथ साथ स्किल्स पे फोकस करते हैं और हम स्किल्स पे फोकस नहीं कर पाते हैं। इसके पीछे रीज़न यही है कि आप स्किल पे फोकस क्यों नहीं करते हो, क्योंकि आप सिर्फ नंबर को लेकर, सिर्फ मार्क्स को लेकर आप चिंतित हो। तो नंबर को लेकर चिंतित होना, मार्क्स को लेकर चिंतित होना ये सही नहीं है। आप अपने बच्चों को और हमारा Education system में जैसा ऐसा चेंज होना चाहिए कि हम उसमें स्किल्स के ऊपर काम करें। स्किल्स अगर आपके पास रहेगा तो आप Education system को और अच्छा लेवल जा सकते हो। आज कोई ज़रूरी नहीं है कि आप पीएचडी किए हो या कि कोई भी डिग्री लिए हो और आपको सिक्योरिटी नौकरी मिल जाए या सिक्योरिटी आपको जॉब मिल जाए सोसाइटी में, ये कोई है ही नहीं गारंटी। इसीलिए क्यों नहीं गारंटी? बिकॉज ऑफ रीजन कि आपके पास वो स्किल्स नहीं है। तो स्किल्स बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यूएसए में देखिए, चाइना में देखिए, इंफ्रास्ट्रक्चर देखिए, वहाँ का Education system देखिए, जापान का Education system देखिए, तो वहाँ पे क्या है कि स्किल्स लेबर भी है, लेबर भी है ना जो, वो स्किल्स लेबर है। बिकॉज कि हम अपने एजुकेशन में उस स्किल्स को डेवलप ही नहीं किए हैं। तो वहाँ पे क्या है कि स्किल्स के साथ साथ वो डेवलप कर रहे हैं एजुकेशन पे। आगे चलकर अगर उस, उस व्यक्ति को कोई जॉब नहीं मिल रही है एजुकेशन के क्षेत्र में या एजुकेशन के बेस पर, उसके डिग्री के बेस पर, तो उसके पास स्किल स्किल है और उस स्किल्स पर वो काम कर सकता है। लेकिन इंडिया में ऐसा चीज़ नहीं हो पॉसिबल हो पाती है। तो ये ज़रूरी है हमको चेंज लाने के लिए और सारे चेंजेस, और चेंज आया भी है। अगर बात करें 1968 में एक पॉलिसी आई थी, एजुकेशन, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, जो कि कांग्रेस के समय यानी कि इंदिरा गांधी जी के समय था। तो उसमें बहुत सारे चीज़ें चेंजेस देखने को मिले, जो कि गुरुकुल के बाद जो मॉडर्न एजुकेशन आया, मॉडर्न एजुकेशन के बाद 1968 में इंदिरा गांधी के समय ये एजुकेशन पॉलिसी आया, फिर 1986 में आया था और अभी रिसेंटली बात करें 2020 में आया है। 2020 का एजुकेशन सिस्टम पॉलिसी बेस्ट है हमारे हिसाब से, क्योंकि इसमें स्किल्स की बात की गई है, इसमें स्पोर्ट्स पर्सन की बात की गई है कि आप स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं अपने स्किल्स पे बेस पे तो उसमें भी जा सकते हैं। यानी कि स्किल्स पे बेस पे काम किया जा रहा है इस एजुकेशन पॉलिसी में। दूसरे चीज़ कि डिग्री केवल डिग्री नाम मात्र के लिए नहीं है, बल्कि उस डिग्री से आप एक स्किल्स पैदा कर सकते हो, उस डिग्री से आप अपने एम्प्लॉयमेंट पैदा कर सकते हो। तो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। और आत्मनिर्भर की हम बात करते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं ये सपोर्ट करते हुए नज़र आएगा ये एजुकेशन सिस्टम। तो ये बहुत अच्छा बात हम बोल सकते हैं इस रूलिंग गवर्नमेंट के द्वारा जो लाया गया है। बाकी अगर बात करें तो वही चीज़ है कि एजुकेशन सिस्टम में हमको स्किल्स डेवलप करने की ज़रूरत है, जो कि बहुत सारे ऐसे देश किए हुए हैं। आप ट्वेल्थ के बाद अगर कुछ नहीं कर पा रहे हो, यानी कुछ तो कमी है, कुछ तो कमी है जो कि हमारे देश में इतनी बेरोज़गारी है, बिकॉज़ कि उसके पास, उस बच्चे के पास स्किल्स नहीं है। अगर उस बच्चे के पास टेंथ तक आने आते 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 ट्वेल्थ तक आते आते एक स्किल्स डेवलप हो जाती है तो अपने स्टैंड कर जाएगा, अपने पैर पे खड़ा हो जाएगा। तो पैर पे खड़ा होने के लिए एक स्किल्स चाहिए। और मैंने अभी पॉडकास्ट में बताया था कि आपको ट्वेल्थ के बाद आ, क्या करनी है कि जो स्किल्स आपने डेवलप किया या जो पढ़ाई आपने किया उसको आप आगे लेकर कैरी ऑन कर सकते हो, जिससे कि आप एक स्टैंड खड़ा हो और आप कहीं ना कहीं मतलब कि बेरोज़गार ना मानो अपने आप को, आप आगे बढ़ते हो। और एजुकेशन सिस्टम ऐसे बदलते जा रहे हैं और टेक्निकल नॉलेज बाकी आप ले सकते हो और सारे स्किल्स पे काम कर सकते हैं, जिससे हम क्या कर सकते हैं, अपने एजुकेशन लेवल को पता बढ़ा सकते हैं। और मार्क्स पे मत जाओ, क्योंकि नॉलेज बहुत बड़ी चीज़ होती है और मार्क्स पे हमको जाना भी नहीं चाहिए। और आजकल बच्चे इतना सुसाइड कर रहे हैं, मेंटल प्रेशर है, प्रेशर है मार्क्स को लेकर, हम ये कर ले वो कर ले, एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हो चुकी है आज के समय में। तो एक्सपेक्टेशंस को कम रखिए और अपने स्किल्स पे काम करिए, अपने आप पे फोकस दीजिए और आगे बढ़ते रहिए। इसमें यही चीज़ें हैं कि आप इससे ऐसे ही हम सुधार सकते हैं, धीरे धीरे चेंजेस आता रहेगा और हम सुधरते रहेंगे, हमारा एजुकेशन सिस्टम सुधरता रहेगा। और ज़रूरी है हिंदी जानिए, हिंदी पढ़िए, हिंदी पढ़ना भी ज़रूरी है, क्योंकि हमारे देश में हिंदी को एक कहीं ना कहीं अलग से इग्नोर कर दिया जाता है, लेकिन इंग्लिश है, लेकिन इंग्लिश सिर्फ वो इसीलिए है कि आपको जॉब मिल सके, आपको अच्छा प्रोफेशनल लेवल पे, और कम्युनिकेशन के लिए आप इंग्लिश का यूज़ कर, यूज़ कर सकते हैं। अगर बाकी देशों में जाते हैं तो वहाँ पे कम्युनिकेटिंग के लिए यूज़ कर यूज़ कर सकते हैं इंग्लिश। अपने देश में आप अगर रह रहे हैं, अपने लोगों के साथ रह रहे हैं, तो लोकल भाषा में बात करिए, हिंदी में बात करिए। लेकिन अगर आप यूएस जा रहे हैं, अमेरिका जा रहे हैं या बाकी विदेशों देशों में जा रहे हैं, तो वहाँ पे इंग्लिश का प्रयोग कर सकते हैं आज तक कम्युनिकेशन लेवल, ठीक है। लेकिन ये ध्यान रखें कि आपको आ, इस बात को ध्यान रखनी है कि हिंदी का तजुर्बा देना बहुत ज़रूरी है। तो धन्यवाद गाइज, और कैसा लगा ये हमारा लेक्चर और कैसी लगी हमारी बातें, हमारा विचार ज़रूर बताइए। और Education system को चेंज लाने में कितना बड़ा योगदान रहेगा आगे हम देखेंगे, और आपके लिए भी, क्योंकि आजकल बहुत सारे ऐसे बच्चे निकल रहे हैं क्षेत्र में जो कि किसी दूसरे को मोटिवेट करना, बताना, पढ़ाना ये समझ रहे हैं अपने आप को। तो ये अच्छी चीज़ें हैं और अच्छी चीज़ें चल रही हैं अभी इंडिया में। सो गाइस धन्यवाद।